Assalamu alaikum. Uh, this is Rafay Kalim Ahmed and my topic is applications of environmental monitoring system in sterile area. EMS इस्तेमाल होता है स्टेराइल एरिया में फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में ताकि ये पता चल सके कि एनवायरनमेंट कंट्रोल में है या नहीं और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को मीट कर रहा है या नहीं। तो ईएमएस का जो प्रोसेस है वो रिपोर्ट या रिकॉर्ड करता है जीएमपी या आईएसओ की रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर रहा होता है और इसके अलावा इसके पास उन तमाम लोगों की ट्रैकिंग कर रहा होता है इस जो इस प्रोसेस से मुंसलिक होते हैं। मॉनिटरिंग सबसे पहले गाउनिंग एरिया से स्टार्ट होती है ताकि ये पता चल सके कि काम करने वाले अफराद कहीं अपने साथ स्टेराइल एरिया में कंटेमिनेशन तो नहीं लेके जा रहे। और इसके अलावा पार्टिकल्स और माइक्रोबियल मॉनिटरिंग माइक्रोबियल मॉनिटरिंग होती है जब वाइल्स को एक्यूमुलेटर पर रखा जाता है। और फिलिंग और ये और जब तक खाली वाइल्स फिलिंग ऑपरेशन तक आ जाती हैं और ये मॉनिटरिंग चलती रहती है, अब तक खाली वाइल्स फिलिंग ऑपरेशन तक आ जाती हैं। और सबसे अहम जगह जहाँ पर मॉनिटरिंग की ज़रूरत होती है वो है जब वाइल्स वाइल्स में प्रोडक्ट की फिलिंग हो रही होती है। तो और जब ये फिलिंग चल रही होती है तो स्टॉपर रिंग और कैपिंग स्टेप से कैप्ड रिंग कैप्ड रिंग से फिर कलेक्शन एरिया पर जाती हैं जहाँ पर <clears throat> मॉनिटरिंग मज़ीद होती है और फिर कंप्लीट कंटेमिनेशन हो जाती है जब प्रोडक्ट पहुँचती है। <clears throat> तो monitoring final monitoring steps manufacturing और पैकेजिंग में पार्टिकल से पार्टिकल सेंसर्स इस्तेमाल होते हैं और यानी कि नॉन विएबल पार्टिकुलेट्स की मॉनिटरिंग में ताकि ये पता चल सके कि एरिया जो है वो आईएसओ और जीएमपी के स्टैंडर्ड्स को मीट कर रहा है या नहीं। माइक्रोबियल सैम्पलर्स इस्तेमाल होते हैं ताकि ये मॉनिटर कर सकें कि क्लीन रूम में बायोलॉजिकल एक्टिविटी को सेंसर्स क्लीन रूम में बायोलॉजिकल एक्टिविटी को मॉनिटर करते हैं माइक्रोबियल सैम्पलर्स के ज़रिए से। और इसमें फिर सेंसर्स लगे हुए होते हैं ताकि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी सैंपल सैम्पलर्स लगे होते हैं ताकि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, प्रेशर और मुख्तलिफ़ कंट्रोल्ड एरियाज़ में एक्टिविटी के लिए एक्टिविटी के लिए E M S E M S में सेंसर्स लगे हुए होते हैं ताकि ये एक्टिविटी को इंडिकेट करें। और इसके अलावा ईएमएस में जो चीज़ें शामिल हैं वो एक्टिविटी रिपोर्ट्स होती हैं, इवेंट रिपोर्ट्स होती हैं और ये ट्रैक करता है सिस्टम को जो कि बना system made of any changes.